लॉकिंग डिवाइसेज आज हम चर्चा करेंगे लॉकिंग डिवाइसेज पर उपर और इसमें देखो यह बॉल्ट है यह दूसरी टाइप का बॉल्ट दे रखा है जिसके अंदर यह हॉल दे रखा है यह नठ है और यह भी दूसरा नठ है परन्तु दोनों की जो थिकने से वो अलग अलगे यह देख रहे है एक छोटा एक बड़ा यह इस्प्रिंग वाशर है यह देख रहे हैं यह कट लगावा है यह इक दूसरा इस्प्रिंग वाशर भी दे रखा है यह देखों कट लगा रखा है और इसको ऐसे देखते हैं तो यह इस टाइप से दिखाई देता है यह split pin है, यह split pin है, यह split pin, इस haul के लिए काम आती है, तो अब इसमें सबसे पहले हम देख रहे हैं, कि यह bolt है, और इस पर यह nut लगा दिया, अब यह easily घूम रहा है, अब यदि मैंने tight कर दिया, और यदि यह hill रहा है, vibrations है, तो यह खुल जाएगा, यदि machine के अंदर vibrations है लगाता है, तो यह अपने आप खुल जाता है, यदि मैं एक nut और लगा दूँ, यह एक छोटा nut है, इसके यह लगा दिया, तो आप देख रहे हैं, यह दोनों साथ में गुम रहे हैं, परंतु, जब यह यहां से machine पर tight कर दिया, इसको यहां पर ही रखा, और इसको एक एक round दे दिया, उल्टा, यह इस type से मालू उल्टा दे दें, तो अब यह नहीं हुल सकता, यह गुमेगा नहीं, तो यह locking devices के nut के बारे में, और इसको lock nut कहते हैं, चोटे वाला को lock nut, इसको इस arrangement में भी रख सकते हैं, यह वाला, नीचे, यह इस type से नीचे रख सकते हैं, और दूसरा एक और उपर लगा सकते हैं, locking devices में सबसे पहले lock nut बताते हैं, lock nut में इसमें देख रहे हैं, कि यह bolt का portion है, और यह कोई machine का part है, और इसको tight करना है, तो यह lock nut है, यहां पर यह छोटे वाला जो lock nut लगा दिया, इसके दोनों तरफ चेंफरिंग कर रखिये, और यह दूसरे वाला है, जो main nut है, इसको nut को लगाया, इसमें main nut को नीचे लगा दिया, और lock nut उपर लगा दिया, यह ऐसा इसलिए करते हैं, कि यहां पर एक छोटा spinner हो सकता है कि लगे नहीं, क्योंकि thickness बहुत कम होती है, तिक नहीं कम होने के कारण spinner नहीं लगता है, इस कारण से main nut नीचे लगा दिया, और उपर है वो lock nut लगा दिया, और इस दूईधा को रोकने के लिए, यह वाली जो spinner की problem आती है, तो इसको रोकने के लिए क्या करते हैं, कि दोनों बराबर size के nut लगा देते हैं, तो इसमें material saving भी हो जाती है, और दोनों की height है वो बराबर रख लेते हैं, इसमें ज़्यादा तर 0.75D काम में लेते हैं, 0.75, 0.75, इसको थोड़ा बहुत change भी कर सकते हैं, जैसा कि यहां पर देख रहे हैं, इसकी height है, वो इसके nominal diameter है, उसके बराबर ही रखी है, जबकि lock nut की जो size होती है, 0.5D to 0.7D लेते हैं, अब यह काम कैसे करता है, इसको मैं पूरी तरह से अलग से दिखाता हूँ, यहां पर हम देख रहे हैं, कि यह जो lock nut है, मैंने pink color से दिखाया है, और यह bolt का part है, और यह machine का part, यह machine का part आ गया, तो अब इसमें क्या है, जब यह nut लगा दिया, तो यह यहां देख रहे हो, कि यहां इस thread के यहां touch हो रहा है, यह इस जगें touch हो रहा है, यह gap है, बाकि gap है, जब उपर main nut लगा दिया, बॉल्ट के उपर main nut यहां पर लगा दिया, और nut को यहीं पकड़ करके, और lock nut है, उसको थोड़ा सा, उल्टा गुमा दिया, इस direction के opposite गुमा दिया, तो opposite गुमा दिया, यह position same की same ही, यह देख रहे हैं, यह यहीं touch हो रहा है, यह touch हुआ वा, यह touch हुआ, तो यह की यही position है, परन्तो जब A को वापस थोड़ा सा गुमा दिया, तो यह क्या होगा, यह इसको धक्का देगा, तो यह वाला portion है, इसके यह, यह touch हो रहा है, अब यहां देख रहे हैं, पहले ही, ऐसे touch हो रहा था, अब ऐसे touch हो रहा है, यह touch हो रहा है, तो बोतल लोड बी पर आजाता है मेहननट के ऊपर आ जाता है। यहाँ पर यह स्प्रिंग वासर दे रखा है इस है क्यांगा दिखार के यह देख सकते हैं, आसानी से, तो यहां पर यह वासर है, वो फ्रिक्षन से रोगता है, जब नट को इसको टाइट कर दिया, तो यह फ्रिक्षन इसके अंदर फ्रिक्षन यह दबेगा, तो यह पॉर्षन देखो यह सीधा हो गया, जबकि यह उपर नीचे है और यह इसको tight करने के बाद में friction लोकिंग के तरह काम करता है और यह locking by spring वासर यहाँ पर यह है locking by split pin है । यह split pin दिखा रही है और यह जो vibrations के कारण nut है निकल करके ऐसे बार नहीं निकल जाए, इसलिए इसको रोखने के लिए ये काम में लाता है, ये यहाँ पर लगा दी, पिन लगा करके और इसको यहाँ से तोड़ा साख screwdriver से इसको खोल देते हैं जैसा कि यहाँ पर यह देखो खुलावा portion दिखाई दे रहा है और इसका जो diameter है वो 0.2 d के बराबर होता है d है वो इस bolt का nominal diameter है d ये nominal diameter का देर का है d और ये split pin है 0.2 d के बराबर यह इसका प्लान देर का है जैसा कि आपने देखा होगा पंखे के अंदर पंखे को जब हुक से लटकाते हैं तो यह यहां पर यह वाइब्रेशन्स वो पंखा मालो हिलता है पंखोडियों में बेंड है तो वो वाइब्रेश करता है और वाइब्रेट करने के कारण ये बार आकर के गिर सकता है और पंखा यदि गिर गया तो किसी को damage भी हो सकता है तो उसका यदि split pin लगा दी जाए तो ये देखे रहे हैं portion इस टाइप से दिखाई दे रहा है इसके अंदर ये लटकी वी रहेगी और ये धिला होगा लूज होगा तो भी निकलेगा नहीं ये split pin का दिखार का है split pin का ये जैसे दिखार का है ये इसको सीधा किया जाए तो ये इतनी लंबाई होगी परन्तु इसको वापस एक round दे देते हैं round दे करके एक portion छोटा और एक portion बड़ा रखते हैं जैसा कि मैंने पहला बताया इसको यहां से या हतोडे से कर सकते हो एक पेचकस लेकर के और इसके हलका साख हैमर से चोट लगा देंगे तो ये खुल जाएगा और यदि पतली split pin है तो simple screwdriver से भी हो जाएगा और ये वाला जो आपके दिखार रखा है यहां से यहां तक यह straight portion देर का है straight portion है वो उस bolt के diameter के बराबर कम से कम उतना होना चाहिए और यदि बड़ी size है तो उसकी लंबाई वो straight portion के बराबर ही होना चाहिए इसका यहां से यहां से यह cut section दिखाते हैं यहां से यह A, A का तो यह देख रहे हो दोनों को अलग-अलग direction दिखाया है और इसकी जो safe है वो semi circle होता है semi circle तो यह दि पूरे को मिला दियाता है तो यह circle के बराबर है और यह इसकी जो size है वो 0.2D D है वो volt के diameter के बराबर होती है यहां पर locking devices का है यह castle nut जैसा की नाम है castle किला आपने देखा होगा fort fort की उपर किले की जो दिवार होती है उसकी जो round shape होती है और बीच में cut लगे वे रहते हैं round round shape होकर के और बीच बीच में slot type कटे वे होते हैं तो उसका आपन यह देख सकते हैं कि एक simple मालो यह nut है तो यह तो simple nut है परन्तु इसके उपर यह castle type बना दिया तो यह वाला जैसे दूसरा में portion दिखा रहा हूँ यह वाला portion इतना साग है परन्तु इस से यह यदी थोड़ा सा और बड़ा कर दिया जाए तो यह बड़ा हो जाएगा और यहाँ पर यह cut लगा देंगे इस type से यह cut लगाया यह यहाँ cut लगाएंगे यहाँ cut लगाएंगे और यहाँ cut लगाएंगे यह जो cut लगा रहा है cut की depth है वो यहां दिखा रखी है 0.3D के बराबर है और जो पिन है split pin का जैसा कि मैंने पूर्ण में बताया 0.2D 0.2D के बराबर है परंतु जो hole ले रहे हैं hole का जो यह cut जो लगा रहे हैं hole का कहा सकते हो यह cut लगा रहे हैं वो 0.25D ताकि pin है वो आसानी से गुश जाए और कई टच नहीं हो और उसके बाद में जहां पर यह अलग अलग angle पर यहां पर यह देरका है इसके बाद में यह फिर यह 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 तो यहां हर momentum के बाद में यह 60 degree 60 degree पर देरका है तो 60 degree round होगा तो next hole मेज कर जाएगा यह वाला जो है इस bolt के अंदर भी दिखा रहका है जैसा कि यह है यह वाला परंतो यहां पर जो है यह castle है वो आपस में इस type से यहां पर यह hole यह pin है यह यह लगेगी और यह देखो जैसा कि इसमें देर का है यह वाला portion और इसका उपर यह round दिखा रहका है यह तो यह ऐसा round ही दिखेगा यह round है और pin की जो इसकी लंबाई है fold की हुई pin तो यह side across flat यह hexagonal nut है इसका side across flat के इतनी straight portion आना चाहिए उसके बाद में pin की जो गोलाई है वो अलग है और यह दोनों मूँ जो split करेगा वो वाली length अलग count होगी इसका figure पूरा देखें यहां पर यह जो round दे रहा है इसी पर यह जैसे side को मैंने इसको w देख लिया आप size across flat तो यह circle है तो यह भी एक circle का diameter ही है डबड़ो लोकिंग device में भी next जो है वो plate यह plate दिखा रखी एक तो store plate भी कहते हैं या locking plate कहते हैं तो इसकी जो shape बगार अगर दे रखी है यह देखो यह यहाहां इस type से हैं यह इसकी safe है और यहां एक slot कटावा है circular slot है जहां पर अपन screw fit कर देंगे तो यहां पर जैसा arrangement देख रखा है यह machine का part है और यह bolt आ गया bolt आने के बाद में इसको यदि tight करना है तो यह इसका nut लगा दिया यहां पर nut को अपने यह size across flat यह size across flat दिखाई है यहां पर उपर यह tight करके और उपर यहां पर plate रख देंगे यह plate आपका देख रखा है यहां से यहां तक की लंबई दिखा रखी है तो इसलिए यहां से यहां तक है क्योंकि यह इस nut के पीछे आ गई इसलिए इसको hidden line से दिखाया है और यहां खाली जगें दिखाया है क्योंकि यहां पर भी यह gap ती है तो अब इसको हर moment को इसमें हर 30 degree पर गुमा सकते हैं इसको थोड़ा सा गोर गुमाया तो यह यहां पर फिट हो गया तो 30-30 degree के moment पर इसको set कर सकते हैं यहां पर जो screw है उसका यहां पर जो hole है उसका 0.25 diameter का screw लगाएंगे उसका जो है nominal diameter से और इसकी जो प्लेट की जो थिकने से वो भी इस screw और प्लेट सेम साइज की ही होगी तो यह यहां पर जो nut है तो यहां पर अब यदि यह उपर से screw कस दिया यह प्लेट आ गई तो अब यह moment नहीं होगा तो सारा का सारा जो है यह जो machine का जो part है यहां पर यह लोग हो जाता है अचा प्लेट की जो size है इसमें इद्धान देना योगे बात है कि यहां से इसके जो bolt या machine की axis जो है आ रही है यहां पर बोल्ट का center से ले करके और इस screw के center के जो दूरी है वो 1.5D होना चाहिए 1.5D तो इसका मतलब इदर है इतना है तो इतना के इतना है यह जो है इसका margin भी होना चाहिए थोड़ा सा तो यह वाला जो margin है वो total मिला करके इस plate की जो है चोड़ाई है इसकी 2D के बराबर यहां से यहां तर 2D होगी जबकि दूसरी side में यह इस side में यहां पर 2.5D होगी 2.5D हाप कहेंगे तो 1.5D